नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम डिस्कस करेंगे Charle's Law के बारे में। जो Charle's Law है वो क्या कहता है और इसको हम कैसे समझ सकते हैं। तो Charle's Law है वो कहता क्या है, इसके अंदर ये कहता है कि अगर हम प्रेशर को कांस्टेंट रखें, यानी कि प्रेशर को हम कांस्टेंट बनाए रखें, तो क्या होगा। अगर किसी सिस्टम के अंदर, जैसे हमने यहाँ पे ये सिस्टम लिया है, यहाँ ये सिलेंडर है और ये पिस्टन है जो कि मूव करेगा। प्रेशर कांस्टेंट का क्या मतलब है, मान लीजिए आप इसके ऊपर कोई वेट लगा देते हैं, 10 केजी का, 15 केजी का, 20 केजी का, कुछ भी, यानी कि आपने एक प्रेशर कांस्टेंट बना लिया इसके ऊपर कि वो कितना प्रेशर इसके ऊपर लगा रहा है। तो इस पिस्टन के ऊपर आपने एक कांस्टेंट प्रेशर बना लिया, तो प्रेशर को कांस्टेंट रखें तो वॉल्यूम क्या है, मान लीजिए इसके अंदर जो वर्किंग सब्सटेंस है जो इस सिलेंडर के अंदर है वो आपकी है परफेक्ट गैस। तो आपने जो वर्किंग सब्सटेंस है वो क्या लिया, परफेक्ट गैस लिया। तो अगर आप प्रेशर कांस्टेंट रखते हैं तो जो वॉल्यूम है given mass of the perfect gas वो वेरी किस तरह से करेगी, directly as its absolute temperature. यानी कि जो V होगा ये कहता है कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल T होगा, यानी जो वॉल्यूम है, जो given mass of perfect gas है इसके अंदर, वो वेरीज करेगी, यानी कि चेंज होगी directly proportional to absolute temperature. जितना टेम्परेचर चेंज होगा उतनी वॉल्यूम चेंज होगी, ये ये कहता है। तो ये कैसे इसको समझते हैं, देखिए यहाँ पे हमने इसको समझने के लिए ये फिगर बनाई है। तो यहाँ पे आप ले लीजिए, ये डायथर्मिक कवर है। डायथर्मिक कवर यानी कि जो हीट को कंडक्ट करता है और एकदम से यहाँ तक पहुँचाता है इसके हेड तक। तो हम सिस्टम को मानते हैं कि एकदम से हीट इसके अंदर ऐड भी हो जाती है। तो इसके अंदर क्या होगा, देखिए इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। आपने प्रेशर को कांस्टेंट बनाए रखा, अब आपने क्या किया, ये आपका है सोर्स जो कि हीट को प्रोवाइड करेगा। ये सोर्स है, ये डायथर्मिक कवर है। जब आप इसको इसके साथ, इस हेड के साथ लगाएँगे तो सोर्स आपका हीट प्रोवाइड करेगा, यानी कि हीट देगा। तो इस सिस्टम को जब हीट मिलेगी तो क्या होगा, अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं परफेक्ट गैस के, उनका टेम्परेचर इंक्रीज होगा। टेम्परेचर इंक्रीज होगा यानी कि क्या होगा, अब जो टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है वो इस पिस्टन के ऊपर फोर्स लगाएगा, यानी कि आपका प्रेशर तो आपने कांस्टेंट बना रखा है, लेकिन जब आप हीट देंगे टेम्परेचर इंक्रीज होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो इसकी जो मॉलिक्यूल्स हैं इनकी इंटरनल एनर्जी बढ़ जाएगी। अब वो क्या करेंगे, इस पिस्टन को धकेलने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये एक्सपेंड होने की कोशिश करेगी गैस। तो जैसे ही ये इस पिस्टन के ऊपर जोर लगाएगी, यानी कि इसकी एनर्जी बढ़ चुकी है जो अंदर गैस थी, जब आपने इसको हीट दी, एक्साइट हुए जो इसके मॉलिक्यूल्स थे, उनकी एनर्जी बढ़ गई और उन्होंने काफ़ी जोर के साथ इस पिस्टन के ऊपर प्रेशर लगाया। तो जो पिस्टन है ये ऊपर की तरफ जाएगा। तो नेचुरली है, जब आप टेम्परेचर को बढ़ाएँगे तो वॉल्यूम इंक्रीज होगी।
यानी कि जो वॉल्यूम होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टेम्परेचर होगी। जितना आप टेम्परेचर बढ़ाएँगे, जितना आप इसके मॉलिक्यूल्स को हीट देंगे, उतना ही एक्सपेंडेशन आपको मिलेगा। ये पिस्टन यहाँ था, यहाँ पे आ जाएगा, और इसको हीट देंगे यानी कि और टेम्परेचर बढ़ाएँगे, पिस्टन और ऊपर जाएगा। इसी तरह से जितनी अमाउंट में आप टेम्परेचर देते चले जाएँगे उतना ही पिस्टन ऊपर जाएगा, क्योंकि एक्सपेंडेशन होगी। एक्सपेंडेशन यानी कि वॉल्यूम इंक्रीज होगी। तो इस तरह से जो Charle's Law कहता है कि अगर प्रेशर को आप कांस्टेंट बनाए रखें तो वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है जो एब्सोल्यूट टेम्परेचर है, यानी कि आप जब हीट देते हैं टेम्परेचर बढ़ता है, ये जो एक्सपेंडेशन इसके अंदर होता है, एक्सपेंडेशन होता है यानी कि ये पिस्टन को ऊपर की तरफ धकेलती है तो वॉल्यूम इंक्रीज होती है। तो इन दोनों को ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मानता है, यानी कि जो वी बाई टी है आप इसको लिख सकते हैं कांस्टेंट, ये भी आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं। वॉल्यूम बाय जो एब्सोल्यूट टेम्परेचर है इक्वल टू कांस्टेंट आप लिख सकते हैं। इसको आप पीवी डायग्राम से भी समझ सकते हैं और वॉल्यूम और जो वॉल्यूम और टेम्परेचर के बीच का डायग्राम है उससे भी समझ सकते हैं। देखिए पीवी अगर आप डायग्राम बनाएँ इसकी तो वो किस तरह से बनेगी। यहाँ पे प्रेशर है जो वर्टिकल लाइन है और ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है यहाँ पे है वॉल्यूम। तो प्रेशर हमें कांस्टेंट रखना है, वॉल्यूम इंक्रीज होगी। जो हमने बात की है प्रेशर पीवी के अंदर क्या होगा, प्रेशर कांस्टेंट है, मान लीजिए ये फर्स्ट पॉइंट है, तो यहाँ पे जो वॉल्यूम है वी वन है और जो आपका टेम्परेचर है वो क्या है, टी वन है। तो जैसे ही आप टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो प्रेशर तो कांस्टेंट रहेगा, यानी एक सीधी लाइन आएगी। ये सेकंड पॉइंट है जहाँ पे जो वॉल्यूम होगी, देखिए वॉल्यूम है जो वो बढ़ चुकी है, यहाँ वी वन थी और यहाँ वी टू हो जाएगी, टेम्परेचर यहाँ टी वन था और यहाँ टी टू हो जाएगा। तो पीवी डायग्राम आप इस तरह से बना सकते हैं। इसी तरह से आप वी वॉल्यूम और टेम्परेचर का भी दिखा सकते हैं। मान लीजिए आप वॉल्यूम और टेम्परेचर के बीच में डायग्राम बनाते हैं तो यहाँ पे आपने ले लिया वॉल्यूम जो वर्टिकल लाइन है, यहाँ पे ले लिया टेम्परेचर, तो ये किस तरह का ग्राफ आएगा, तो ये किस तरह का आएगा। देखिए जो वॉल्यूम है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टेम्परेचर है, यानी कि इस तरह का आपको ग्राफ मिलेगा। ये इस तरह से आपकी जो सीधी लाइन है इस तरह की आएगा, क्योंकि जितनी वॉल्यूम बढ़ेगी उतना ही टेम्परेचर, यानी या कहें कि टेम्परेचर जितना इंक्रीज होगा उतना ही वॉल्यूम एक्सपेंड होगा। तो इस तरह से जो we directly proportional T है, जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करता जाएगा और वॉल्यूम भी बढ़ती चली जाएगी। तो वो वी है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टी, तो आप इस तरह से भी इसको दिखा सकते हैं वी और टी के जो ग्राफ है इसके अंदर। तो ये था Charle's Law. तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटेड वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.